बेमौसम बारिश से सब्जियों की आवक हुई कम और दामों में हुई बेतहाशा वृद्धि। मुंबई सहित कोकण क्षेत्र के कुछ हिस्सों में और नासिक, पुणे सहित पश्चिम महाराष्ट्र और उत्तरी महाराष्ट्र में भारी बारिश हुई, जिसके बाद कृषि वैज्ञानिकों ने इस बारिश से फसलों को भारी नुकसान होने का अंदेशा जताया है। साथ ही इस बारिश से सब्जियों की आवक प्रभावित हुई है और ज्यादातर सब्जियों के दामों में बेतहाशा वृद्धि हुई है। दिसंबर के शुरुआत में ही बारिश शुरू हुई, जिसके बाद तापमान गिरने से ठंड भी बढ़ गई। बुधवार सुबह राज्य के कई हिस्सों में भारी बारिश हुई। कोकण विभाग के मुंबई, थाने, पालघर, रत्नागिरी, रायगढ़ और सिंधुदुर्ग जिले में बारिश हुई। साथ ही पश्चिम कोकण में भारी बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार बुधवार को सांताक्रूज में 28.6 मिलीमीटर, कोलाबा में 27.6 मिलीमीटर, डहानू में 11.6 मिलीमीटर और थाने में 27.2 मिलीमीटर बारिश हुई। 30 नवंबर को अरब सागर में बना एक कम दबाव का क्षेत्र बना, जिसके बाद 1 दिसंबर को इसके तेज होने से पश्चिम महाराष्ट्र के कोकण में जोरदार बारिश हुई। इस समय अरब सागर से लेकर कच्छ तक एक कम दबाव वाला पट्टा बना हुआ है। ये राज्य के पश्चिमी हिस्से को प्रभावित कर रहा है। तो वहीं पश्चिम बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। इसकी तीव्रता बढ़ती ही जा रही है। इसके 2 दिसंबर को चक्रवात में बदलने की उम्मीद भी जताई जा रही है और ये आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटों से गुजरेगा। हालांकि महाराष्ट्र पर इसका ज्यादा असर नहीं होगा। मौसम विभाग के अनुसार बारिश की तीव्रता में कमी आएगी, लेकिन कोकण, मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा में दो और दिनों तक बारिश का मौसम रहेगा। मुंबई, थाने, पालघर, धुले, नंदुरबार, जालगांव, नासिक और आने जिले में एक दिन और हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। रायगढ़, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग नगर, पुणे, कोल्हापुर, सतारा, सांगली, कोल्हापुर, औरंगाबाद, जालना, परभनी, बीड और उस्मानाबाद जिले में दो और दिनों तक बारिश का मौसम बना रहेगा।
Express News Hindi पर वीडियो देखने के लिए करें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। बेल आइकन दबाना ना भूलें।